रण्मुक तेश्वर पल के समीब शनिवार रात करीब 9 बजे अक्टिवा सवार दो लोगों ने लेबर कंस्ट्रक्टर को गोली मार कर 9000 रुपे चीन लिये और फरार हो गये बता जा रहा है कि घायल व्यक्ती मेला देखकर इमलिपूरा में आयोजित विवास हमारों में जा रहा था महीं ठेकेदार के अनसार पलोट के विवाद के चलते आरोपियों ने हमला किया है उजन शेहर में बढ़ते अपरात के बीच कल रात एक गोली चलाने की घटना सामने आई है इस घटना में लेबर कंस्ट्रक्टर को पाव में गोली मार कर 9000 रुपे लूट लिये शनिवार को कार्तिक मिला देखने के लिए गया घाल सुरेश चोहान निवासी दतोटर दिवास लेबर कंस्ट्रक्टर है कार्तिक मिला देखने के बाद पैदल इमलीपुरा स्थित जात धर्मशाला में विवास समारों में आए अपने बुआ के लड़के लाखन से मिलने जा रहा था उसी समय दो यूवक एक्टिवा पर आया और पाउ में गोली मार दी और साथ ही लाखन को देने के लिए रखे 9000 रुपए भी आरुपी चींका ले गए घाल ने बताया कि रणवुक तेश्वर पुल पर अक्टिवास लाए अजहर वो मौसीन ने उसे रोका और पैन में गोली मारी घाल सुरेश ने लाखन को फोन कर मौके पर बुलाया सूशना मिलने पर पुलस भी मौके पर पौची और घाल को जला अस्पताल पहुचाया जार दर्मसाना वहां कारी करम था मैंनों भाई काम चल रहा था इसने बोला कि में लेवर के पैसे दिने तो में पैसे लीका माँ जा रहा था था जो आजार वड मोसीन काई के लिए मारा आपको साब 15 रोज पहले प्लाक की बात हुई थी और मेनम प्लाक लेने की मेरी संता नहीं थी तो उसने बोला था भी प्लाक तुल लेगा कर नहीं लेगा तो मैंने मना कर दा साब मैं प्लाक निलों पुले